WHO के हिसाब से Pakistan में 21 परसेंट लड़कियों की शादी before the age of 18 हो जा हो जाती है, यानी Child Marriage. और सिर्फ शादी नहीं बल्कि ज़बरदस्ती की शादी। इसका क्या इम्पैक्ट होता है लड़कियों पे?
देखें, ये एक बहुत बड़ा इशू है। जो ये जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो आप बता रहे हैं कि 21 परसेंट जो बच्चे मे बी इससे ज़्यादा हो, ठीक है ना, मे बी इससे ज़्यादा हो, कम नहीं है, ज़्यादा है।
बिल्कुल, ये तो रिकॉर्डेड जी।
उसके देखें इफ़ेक्ट्स ये हैं कि वो एक तो तालीम से महरूम हो जाती है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, महरूम हो जाते हैं। बच्चे की शादी करने का मतलब है कि आपने उससे उसका बचपन छीन लिया, जो उसके खेलने कूदने के दिन हैं, उसके पढ़ने के दिन हैं, उसको अपने आप को, उसको अपनी उसको हड्डियाँ मजबूत करने के दिन हैं, खाने पीने के दिन हैं, उसमें आपने उसकी शादी कर दी। पता चला कि फ़ौरन ही उसके यहाँ बच्चे की पैदाइश का सिलसिला शुरू। और फिर रिप्रोडक्टिव राइट्स के जो इश्यूज़ हैं, जो कि आज तक लोग उसको ह्यूमन राइट्स का इशू नहीं मान रहे, क्योंकि रिप्रोडक्टिव राइट्स की वजह से लड़कियां जल्दी मर जाती हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं। Child Marriage को इसीलिए लोग अपोज करते हैं। It is not कि कोई कोई लड़ाई है।
Nimra, आप मुझे बता सकती हैं कि आप कितनी जल्दी शादी क्यों कर दी गई? आई मीन, आप सिर्फ 16 साल की थी और ये एज तो पढ़ने लिखने की होती है।
बिल्कुल, रीज़न ये था कि मैं खूबसूरत नहीं हूँ। जो एक ऑथेंटिक रीज़न था कि हम शादी जल्दी इसलिए करें कि अभी एज कम है तो कम एज की वजह से हो जाएगी, लेकिन अगर एज ज़्यादा हो गई तो फिर खूबसूरत तो वैसे ही नहीं है और एज भी हो जाएगी तो फिर कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो अभी कर दी जाए ज़्यादा बेहतर है। मैं मैच्योर नहीं थी बिल्कुल और आगे की ज़िंदगी का मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था, तो मेरे लिए शादी सिर्फ शादी और वलीमे की हद तक ही थी।
16 साल की थी आप, I mean you were just a kid.
बिल्कुल, तो मैंने कहा हाँ, मतलब अच्छा है, मज़ा आएगा, सब लोग आएंगे, मैं तैयार होंगी और शादी का खाना और बिरयानी, तो बस इससे ज़्यादा बस।
Attend करने की हद तक आपने सोचा हुआ था कि ये होती है शादी। तो अम, आपकी फिर अ, क्या एंगेजमेंट के वक्त उनसे मुलाकात हुई? कब मुलाकात हुई? एज इन शादी से पहले कभी टाइम मिला उनसे मिलने का?
हम नहीं, मुलाकात बिल्कुल भी नहीं हुई। अ, जब मेरी बात तय हुई और निकाह हुआ मेरा पहले और निकाह मेरा एक साल रहा रुख़्सती तक। मैं नहीं मिली क्योंकि वो यहाँ थे ही नहीं। वो दुबई में होते थे और मेरी सास का ये कहना था कि वो रुख़्सती पर आएंगे। इस वजह से निकाह कर दिया गया और वो भी स्काइप पे हुआ कि उनकी न्यू जॉब है, वो आ नहीं सकते।
तो बेसिकली शादी के आई मीन रुखसती तक आप उनसे मिली ही नहीं थी।
नहीं।
तो फिर उसके बाद आप दुबई चली गई रुखसती के बाद?
बिल्कुल, मेरी सास मुझे लेकर गई थी रुखसती करवा कर दुबई और फ़र्स्ट टाइम मैंने उनको एयरपोर्ट पे ही देखा था।
आई मीन कैसी थी जब फर्स्ट इंट्रोडक्शन?
मैं थोड़ी देर के लिए सकते में थी कि शायद कोई मज़ाक है और अभी अचानक से मेरे हस्बैंड मतलब तैयार हुए हुए होंगे और आएंगे, मतलब वो गंदी सी चप्पल और गंदी सी टी शर्ट जिसमें पसीने के स्टेन्स पड़े हुए थे, कोई शेव नहीं बनी हुई थी और मतलब मैं हैरान थी कि अगर ये कोई सज़ा है तो मतलब मुझे वापस घर जाना है।
और आपकी सास ने आपको इंट्रोड्यूस करवाया आपके शौहर से, आप लोग की किस तरह से इंटरेक्शन रहा?
इंट्रोडक्शन तो कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि वो देख चुके थे कि मैं ही हूँ, ज़ाहिर है उनके साथ थी। मुझसे कोई ऐसी मुलाकात नहीं हुई, ऐसी कोई बात नहीं की कि मुझे लगे हाँ मतलब मैं इनके लिए आई हूँ, ऐसा कुछ नहीं था, हम बस घर चले गए।
कंसेंट जिसको बोलते हैं, मर्ज़ी या बग़ैर मर्ज़ी की शादी, उसकी क्या अहमियत है बाय लॉ?
देखें ना, इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, बिकॉज़ जहाँ पे मर्ज़ी की शादी ना हो, और उस पर तो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव लॉ बने हुए हैं हमारे मुल्क में, वो अलग बात है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो कंसेंट भी आपको ये पता होना चाहिए कि कंसेंट भी 18 साल के बाद हो सकती है। 18 साल से पहले अगर किसी 16 साल की लड़की से, 16 साल या उससे कम उम्र लड़की के साथ अगर कोई शादी करता है और अगर उस वो अपना शादी वाला जो है रिश्ता कायम करता है, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो रेप में आता है। तो basically consent marriage is a marriage, otherwise it's not a marriage, it's void.
फिर आई मीन कैसा था पहला दिन?
मेरे लिए तो सब कुछ बहुत अजीब सा था। हम घर पहुँचे, घर जाने के बाद मेरी सास ने कहा कि जल्दी से बेडशीट जो है ना बिछा दो। मैंने बेडशीट बिछाई, मैं कमरे में बैठ गई कि मतलब अब मेरे हस्बैंड आएंगे, हम बात करेंगे या मुझे मुंह दिखाई मिलेगी। तो मेरे हस्बैंड कोई हम पाँच बजे के करीब वहाँ पहुँचे थे सुबह और साढ़े सात आठ बज गए थे, मेरे हस्बैंड रूम में नहीं आए। आई वॉज़ वेटिंग कि मतलब अब आएंगे और मैं बेड पे बैठी हूँ कि मतलब अब हस्बैंड ने आना है, लेकिन वो अपनी अम्मी के पास बैठे हुए थे कि मतलब मैं बहुत अरसे बाद मिला हूँ, मतलब मेरी कोई वैल्यू नहीं थी कि वो क्या दिन है या वो कैसी रात है, शादी हुई है, कुछ नहीं।
हम्म।
फिर सुबह आठ बजे के करीब वो आए। वो आए तो वो कुछ सामान उठाकर वापस लेके जा रहे थे अपना जो उनका पाउच वगैरह था। तो तब मैंने उन्हें रोका और मुंह दिखाई में एक थप्पड़ था।
क्या एज इन आपने रोका इसलिए थप्पड़ पड़ा?
कि हाँ, कि मतलब आइंदा ये ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। तो दिमागी काम नहीं किया कि ये हुआ क्या? सोचने समझने की सलाहियत बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। बैकअप पे कोई सपोर्ट नहीं थी। बस उसके बाद मैं फ़्रेश हुई, मैंने मेकअप वगैरह रिमूव किया, ज़ाहिर है मैं बिल्कुल तैयार होकर गई हुई थी। नहाया धोया, चेंज किया, सास के पास चली गई।
और फिर रात इसी तरह हो गई।
आ, रात हो गई मगर वो रात बहुत अजीब सी थी क्योंकि कहते हैं कि पहली रात औरत को अंदाज़ा हो जाता है कि उसका शौहर कितना ख़याल रखने वाला है। तो मुझे बहुत सारी चीज़ों से अंदाज़ा हो गया था और एक मियाँ बीवी वाला जो रिलेशन होता है वो बिल्ड नहीं हुआ। मतलब जो चीज़ें आप बीवी के साथ नहीं कर सकते या आपको नहीं करनी चाहिए तो वो चीज़ें हुई। मैं पहली रात से तकलीफ़ में ही रही और उसके बाद कुछ अजीब सा एक हुआ कि मेरे हस्बैंड ने मेरी सास को बुलाकर कहा कि मतलब ये ठीक है।
क्या मतलब?
मतलब मुझे चेक किया जा रहा था कि मैं मतलब उनके पास सही सलामत आई हूँ या नहीं आई हूँ या मैं करेक्टर लेस तो नहीं हूँ, तो ये इन्फॉर्मेशन मेरी सास को बुलाकर दी गई कि मतलब ये ठीक है।
लाइक वर्जिन आई है या नहीं आई?
मतलब मुझे उस टाइम तो वो बात नहीं समझ आई कि मतलब ये क्या था।
Nimra फिर इसी तरह का सलूक उनका चलता रहा आगे भी?
आ, बिल्कुल, वो बीवी वाला सलूक नहीं था, वो कुछ ऐसी हरकतें थी जो पॉर्न वीडियोस में होता है, जैसे मुझे उसी काम के लिए ले जाया गया है और मतलब मैं मुझे समझ नहीं आता था कि ये क्या हो रहा है। और उस चीज़ में उनकी अम्मी उनको सपोर्ट करती थी कि ये तुम्हारा शौहर है और मुझे इस तरह की हदीसें कोट करना कि शौहर बीवी के साथ कुछ भी कर सकता है।
उनको पता था ये सब हो रहा है?
बिल्कुल, उनको बिल्कुल आइडिया था और अ, मेरे हस्बैंड मतलब सारी गंदी गलीज़ हरकतें जो मतलब आप बीवी के साथ नहीं कर सकते, तो हर चीज़ में फ़ोर्स करना और वो तकलीफ़ बर्दाश्त करना बिल्कुल एक फ़र्स्ट एक्सपीरियंस कि मैं बिल्कुल फ़्रेश कंडीशन में आपके पास जा रही हूँ और आप बिल्कुल अज़ियत देने वाली हरकतें कर रहे हैं। और मुझे लगता था शायद ऐसा ही होता है और ये सिलसिला मैं जब तक वहाँ रही हूँ चलता रहा।
और आप कब तक रही? आप फिर क्या वापस आ गई थी?
थ्री मंथ्स।
थ्री मंथ्स।
मैं थ्री मंथ्स का मेरा विज़िट वीज़ा था और मैं थ्री मंथ्स तक उनके पास ही थी। मगर एक टाइम आया कि मुझे आदत हो गई कि यार मतलब ठीक है, अब तो दर्द बर्दाश्त करना है और वो मैं करती रही।
फोर्स्ड चाइल्ड मैरिजेस की क्या पनिश है बाय लॉ?
देखें, जो Child Marriage चाहे वो लड़के के साथ हो या लड़की के साथ, वो दोनों की दोनों हमारे यहाँ क्राइम है। ख़ास तौर पे हमारे सूबे में क्राइम है, बलूचिस्तान में भी क्राइम है। उसमें यह है कि तीन साल की सज़ा है और उसके जो सपोर्टर होंगे, अगर चचा मामू कोई वो निकाह करवा रहे हैं, निकाह ख्वां, निकाह के गवाह अगर किसी हॉल में हैं, ये सारे के सारे उनको सज़ा हो सकती है तीन साल की। ये कोर्ट में उन्होंने बाकायदा हमारा जो लॉ है वो यही कहता है। अगर किसी को ये पता चले कि कहीं Child Marriage होने वाली है तो हमारा लॉ ये कहता है कि आप अगर मैजिस्ट्रेट को जाके बताएंगे तो वो स्टे ऑर्डर इशू करेगा कि वो मैरिज हो ही ना।
अच्छा।
आप उनको पहले से, वो अगर कहीं सारे लोग तैयारी करके बैठे हुए हैं तो उनको भी अरेस्ट किया जा सकता है।
आपके पेरेंट्स को नहीं पता था कि आप आई हुई हैं?
बिल्कुल भी नहीं।
तो फिर क्या सिलसिला रहा घर पे उनके?
आ, मेरे पेरेंट्स तो बिल्कुल ही इन टच नहीं थे मुझसे, उनको तो कुछ पता ही नहीं था। उनकी नज़र में तो मैं वहीं पर हूँ उमर के पास।
ओके।
मैं यहाँ ससुराल आ गई और मैंने घर में कदम रखा है और एक गालम गलोच की भरमार, बदतमीज़ी और इसने मेरे बेटे को बिल्कुल खुश नहीं किया। आ, सिर्फ दो सूट्स थे मेरे पास जो मैं पहनती थी, एक वॉश करती थी, एक पहनती थी और सुबह से उठने के बाद से किचन के बाहर निकलने का वक्त नहीं मिलता था। सिर्फ नाश्ता खाना चाय, नाश्ता खाना चाय और इसी तरह रात गुजर जाती थी। सिर्फ काम, घर के काम, घर की सफाई, कपड़े धोना, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फजूल के काम, जो धुली हुई चीज़ को धुलवाना और तंग करना, परेशान करने वाली चीज़ें इस तरह। आ, सिर्फ इमोशनली नहीं लेकिन फ़िज़िकली भी मुझे बहुत ज़्यादा अब्यूज़ किया, टॉर्चर किया और आ, बहुत सारे मार्क्स हैं ऐसे मेरी बॉडी पे जलाने वाले कि मेरी सास कभी चिमटा लगा देती थी, इस तरह की हरकतें। ये दुबई में भी हुआ था और यहाँ आने के बाद ये और तेज़ी से हुआ। बहुत ज़्यादा मुझे मतलब टॉर्चर किया गया। मैं बहुत छोटी थी कंवल, मैं सत्रह साल की हुई थी, तो बस मुझे लगता था कि ससुराल में ऐसे ही होता है और ऐसे ही ट्रीट किया जाता है, तभी लड़की को कहते हैं कि लड़की को बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है, तो ये वो वाला बहुत कुछ है।
एग्जैक्टली। तो आपके अम्मी अब्बू को कभी पता चला?
आ, कुछ अरसे बाद, और वो कुछ अरसा पूरा एक साल का है, आ, आने के तकरीबन कोई चार महीने बाद मेरे पेरेंट्स को पता चल गया था कि मैं आ गई हूँ और वो भी इस तरह पता लगा था कि मुझे दोबारा प्रेशराइज़ किया जा रहा था कि अपने पेरेंट्स से पैसे मांगो।
तुम उनसे पैसे लोगी तो तुम दुबई जा सकती हो, हम तुम्हारा वीज़ा और टिकट करेंगे, अदरवाइज़ तुम नहीं जा सकती। सिर्फ़ उस प्रेशर से निकलने के लिए कि मैं बस यहाँ से किसी तरह उमर के पास चली जाऊँ। मैंने एक दिन मम्मा को अचानक से कॉल की, वो अपने स्कूल से वापस आ रही थी, वैन में थी। तो मैंने कहा कि मुझे पाँच लाख रुपए चाहिए और आप मुझे कहीं से भी करके दें। तो मेरी मम्मा परेशान और बार बार वो एक ही क्वेश्चन करती रहीं कि तुम तुम कहाँ हो, तुम कहाँ हो, तुम आ गई हो। तो मैंने कहा आप बस मुझे पैसे भिजवाएं, मैं आ गई हूँ, मुझे उमर के पास जाना है। मतलब इतने लंबे अरसे बाद उनकी मुझसे जो बात हुई वो इस तरह हुई।
आपकी अम्मी ने क्यों आपसे कोई राब्ता नहीं रखा था इतने टाइम तक?
वो राब्ता करती थी मगर मुझे बात नहीं करने दी जाती थी।
तो वो आपके बिहाफ पे बोल देते थे जो भी बोलना है कि ठीक है।
बिल्कुल कि हम हम बिज़ी हैं या हम अच्छा मेरे पेरेंट्स को ऐसा लगता था कि जैसे मेरे ससुराल वाले बहुत अच्छे हैं, क्योंकि वो उनके सामने इस तरह प्रिटेंड करते थे कि मतलब हमारी बेटी है, आपसे ज़्यादा हम ख्याल रख रहे हैं। वो कॉल करती थी तो मेरे हस्बैंड खुद ही पिक करके, मतलब मुझे अभी भी याद है कि एक तरफ मेरी सास होती थी और एक तरफ मेरे हस्बैंड होते थे और बीच में मैं होती थी, तो मैं इस तरह क्या बात करूँगी अपनी मम्मा से?
राइट, आप कुछ बता ही नहीं पाती होंगी।
मैं कुछ बता ही नहीं सकती। हाँ बेटा सब कुछ कैसा है, सब कुछ बहुत अच्छा है।
हाँ। अच्छा, तो फिर जब आपने उनसे ये पैसे मांगे तो फिर क्या हुआ?
तो उसके न, उसी दिन अचानक से मेरी मदर शाम में घर आ गई और मेरी नानी और मेरी खाला भी आई साथ।
पूरी।
तो जब मैंने अच्छा मुझे कह दिया गया था कि घर से कोई आना नहीं चाहिए, सिर्फ पैसे। जब मैं गेट पे गई तो मेरी मम्मा, अब मुझे समझ नहीं आई कि मैं इनको भेजूँ, मैं क्या करूँ, मैं अंदर नहीं ले सकती हूँ। इतने में मेरी सास आ गई। तो बहरहाल उन्होंने ही गेट खोल के उनको बिठाया। मगरिब का वक्त था और उनके सामने इतना मुझे ज़लील किया कि मगरिब का वक्त था और मुझे आज भी याद है कि मेरी मम्मा बहुत रो रही थी। एक जुमला बोलती थी जो आज तक बहुत तकलीफ़ देता है कि फ़कीरों की तरह शादी की है आपने, आप लोग भिखारी हैं और आप लोगों ने हमें नंगी लड़की दे दी। और ये जुमला बहुत तकलीफ़ से था मेरे लिए।
Nimra, फिर आप वापस घर कैसे गई अपनी अम्मी के?
अम, अचानक से मुझे दो दिन के लिए मेरे घर भेजा गया कि तुम अपने घर जाओ। मैं घर गई और जब घर से वापस आने का टाइम था नेक्स्ट डे, तो वो पहली दफ़ा था कि मुझे मेरे वापस ससुराल जाने का दिल नहीं किया।
फिर?
मैं बिल्कुल समझ लें थक गई थी कि अब कुछ हो ही नहीं सकता, हस्बैंड से कोई सपोर्ट नहीं, कोई बात नहीं। मैंने उस वक्त सब कुछ बता दिया, मैं बहुत रोई और जब मेरे बाबा ने सारी चीज़ें सुनी कंवल, तो बाबा मुझे कहते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ, तुम आ गई हो मेरे लिए इतना बहुत है और अब तुम नहीं जाओगी।
फिर उस तरह से आपका माशाल्लाह से खुला भी हो गया और
फ्री हो गई मैं अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे हस्बैंड आ गए कंवल।
ओ अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके?
वालेकुम अस्सलाम क्या अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक आप सुनाएँ?
बिल्कुल ठीक। तो आप दोनों की कैसे मुलाकात हुई?
मैं गई थी।
ये गई थी, मैं डाइवोर्स सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आई थी मेरे पास, तो फिर मैंने इनसे बात की, काफ़ी अच्छा लगा इनसे बात कर कर और मिलकर। फिर मैंने अपने घर पे बात की अम्मी से सबसे पहले अम्मी को मैंने बताया कि इस तरह इस तरह है लड़की, तो डाइवोर्स है, तो अम्मी ने कहा कोई मसला नहीं है, पापा से बात करूँगी।
बल्कि वो बहुत खुश हुई मुझे याद है कि जब ये बात कर रहे थे तो मैं ऑन कॉल थी तो वो चीज़ मैंने खुद सुनी कि वो उन्होंने बोला तो इन्होंने पूछा कि आपको कोई मतलब मसला तो नहीं है तो उन्होंने बोला कि मसला किस चीज़ का होगा?
बिल्कुल। हम्म।
इसमें मसले वाली तो कोई बात ही नहीं है बल्कि तुम मुझे तो फ़ख्र हो रहा है कि
हम्म, जी।
और आप बीच में पढ़ाई भी कर रही थी, आप ही कंटिन्यू की।
आ, बिल्कुल एक ग्रेजुएशन मेरा हो गया था और दूसरा माशाल्लाह इनके आने के बाद हुआ। तो इस तरह मेरा डबल ग्रेजुएशन हो गया और फिर साथ साथ मैंने लेबॉर्ट्री टेक्नीशियन का डिप्लोमा करने को तो बाबा ने कहा था लेकिन सपोर्ट ज़्यादा इनके हाथ से हुई क्योंकि मुझे सुबह छोड़ते थे और फिर वहाँ से लेते थे वापस।
तो अब आप जॉब भी कर रही हैं।
जी।
अब मैं करेंटली जॉब भी कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह एज अ लेबॉर्ट्री टेक्नीशियन और सेकंड ईयर के हम दोनों अब मास्टर्स भी कर रहे हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में तो काफ़ी सपोर्ट किया जाता है।
दैट्स चलें हर चीज़ सेट हो गई है।
जी अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह।